आज मैं बनाने जा रही हूँ एकदम टेस्टी लजीज pav bhaji, वो भी कुकर में एकदम आसानी से बना करके तैयार करेंगे। बनाने का तरीका इतना आसान है कि आप इसे हफ्ते में दो बार बना करके खा सकते हैं। pav bhaji किसको खाना नहीं पसंद है, पर बनाने का आलस आता है, इसीलिए आज मैं एक आसान तरीके से बना रही हूँ। इतना टेस्टी है कि आप बाहर रेस्टोरेंट में जाकर खाना भूल जाएंगे। तो चलिए बिना देरी किए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। भाजी बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे कुकर। अब हम कुकर में ले लेंगे दो से तीन चम्मच ऑयल। उसके बाद हम लेंगे एक चम्मच भर कर के बटर। जब बटर हल्का सा गर्म हो जाए तो उसे हम चला लेंगे। उसके बाद इसमें हम डालेंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज एकदम बारीक बारीक कट करके। अब उसे हम चलाते हुए हल्का सा भून लेंगे। जब तक प्याज भून रहे हैं तब तक हम थोड़े से मसाले बना लेते हैं, जिसमें मैंने लिए हैं तीन हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, आठ से दस लहसुन की कलियाँ। इसे हम अच्छे से क्रश कर लेंगे। उसके बाद हम प्याज में मिला देंगे शिमला मिर्ची। ये मैंने दो शिमला मिर्ची ली है जिसे बारीक बारीक मैंने चॉप कर लिया है। अब प्याज के साथ हम शिमला मिर्ची को भी हल्का सा भून लेंगे। जब शिमला मिर्ची हल्का सा भून जाए तब इसमें हम अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट डाल देंगे, जो हमने दरदरा सा कूट लिया था। उसे भी चलाते हुए भून लेंगे ताकि उसका कच्चापन निकल जाए। उसके बाद इसमें हम डालेंगे दो टमाटर, जिसे मैंने मोटे-मोटे पीसेस में चॉप किया है। अब इसके बाद हम इसमें एक चम्मच भर करके नमक डाल देंगे अपने स्वाद के अनुसार। अब इसे हम चलाते हुए मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद इसे हम ढक कर के लो फ्लेम पे छोड़ देंगे पकने के लिए, जिससे कि टमाटर गल जाए दो तीन मिनट के लिए। दो तीन मिनट बाद हम ढक्कन हटा लेंगे। उसके बाद इसमें हम एक चम्मच भर करके कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। उसके बाद दो चम्मच भर करके हम इसमें डालेंगे pav bhaji masala और इन्हें हम शिमला मिर्च, प्याज और टमाटर के साथ मिक्स कर लेंगे। अब इसे हम pav bhaji मसाले को पकने के लिए एक दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। एक दो मिनट बाद हम ढक्कन हटा लेंगे। देखिए हमारा मसाला अच्छे से पक चुका है। अब इसे हम मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद इसमें हम मिलाएंगे कुछ वेजिटेबल, जिसमें मैंने लिया है एक कटोरी भर कर के फूल गोभी, एक कटोरी भर कर के लिया मैंने हरे वाले मटर, एक कटोरी भर करके मैंने लिया है इसमें चुकंदर। अब इसमें हम डालेंगे आधा कटोरी गाजर, एक कटोरी भर करके मैंने लिया है इसमें आलू, जिसे मैंने मोटे-मोटे पीसेस में कट कर लिया है। इसके बाद इसे हम चलाते हुए मिक्स कर लेते हैं। जब वेजिटेबल मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद इसमें हम डाल देंगे डेढ़ कटोरी भर करके पानी। पानी डालने के बाद इसे हम अच्छे से चला करके मिक्स कर लेते हैं।
अब हम कुकर का ढक्कन लगा देंगे। कुकर का ढक्कन लगाने के बाद इसे हम हाई फ्लेम पे दो सीटी आने तक पकने के लिए छोड़ देंगे। जब दो सीटी आ जाए तब इसे हम मीडियम फ्लेम पे दो सीटी और लगा लेंगे, जिससे कि हमारी सब्ज़ी अच्छे से पक जाएगी। जब सब्ज़ी पक जाए तब हम कुकर को चेक कर लेते हैं। ये देखिए हमारी सब्ज़ी एकदम अच्छे से पक चुकी है और इस पर एकदम अच्छा सा कलर आ चुका है। उसके बाद हम ले लेंगे एक pav bhaji मैशर। pav bhaji मैशर लेने के बाद इसे हम हल्के हाथों से मैश कर लेंगे। थोड़ा टाइम लगेगा चार पाँच मिनट का, पर ये अच्छे से मैश हो जाता है। ये देखिए मैश करते हुए मुझे चार पाँच मिनट हो चुके हैं। भाजी एकदम अच्छे से मैश हो चुकी है। कितना सुंदर सा कलर आया इस पर, देखिए कितना अच्छा इसका टेक्सचर आया है। ऐसे लग रहा है ना जैसे मार्केट से लाया हुआ है। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। सारी भाजी अच्छे से मैश हो चुकी है। अब हमारी भाजी रेडी हो चुकी है। अब हम तड़का लगा लेते हैं, जिसके लिए मैंने लिया एक तड़का पैन। तड़का पैन में हम डालेंगे दो चम्मच ऑयल। ऑयल डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा बटर। आप चाहें तो इसे बटर से भी तड़का लगा सकते हैं। अब इसमें हम एक चम्मच भर करके डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसे चला करके मिक्स कर लेंगे। अब तड़के को हम डाल देंगे भाजी पर। उसके बाद इस पर हम डालेंगे थोड़ी सी धनिया की पत्ती। अब इसे चटपटा बनाने के लिए इस पर हम डालेंगे आधा नींबू का जूस। आधा नींबू का जूस डालने के बाद इसे हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से चलाते हुए और इसे हम दो तीन मिनट तक पकने देंगे, जिससे कि भाजी में बटर एकदम अच्छे से मिल जाए। ये देखिए कितना सुंदर सा टेक्सचर आ गया, कलर कितना सुंदर आया है। हमारी भाजी तो दूसरी साइड पक रही है। अब एक साइड हम पाव को भी गर्म कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने एक ले लिया है तवा। तवे पर हम लेंगे एक चम्मच ऑयल और एक चम्मच भर करके बटर। उसके बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे pav bhaji. उसके बाद इसे हम चलाते हुए फैला लेंगे चारों तरफ से। ठेले वाले भैया के पास तो तवे पर पहले से भाजी लगी रहती है तो वो फटाफट से मिक्स करके दे सकते हैं, पर हमें घर पर बनाना है तो इसी तरीके से बनाना होगा और एकदम ठेले वाले भैया जैसा और रेस्टोरेंट जैसा ही दिखेगा और खाने में स्वाद तो इतना अच्छा आता है कि मैं क्या बताऊँ। अब उसके बाद इसे हम अलटते पलटते हुए सेक लेंगे पाव को। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना, कितना अच्छा सा कलर आ गया है पाव पर। ऐसा लग रहा है ना जैसे हमने इसे अभी अभी ऑर्डर किया है। अब ऊपर से हम इस पर लगा देंगे थोड़ा सा और बटर, जिससे कि पाव अच्छे से सिक जाए। आप चाहें तो लगा सकते हैं, वरना स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे हम पलट लेते हैं ताकि दूसरी साइड से भी इसे अच्छे से हम सेक लें।
ये देखिए हमारी पाव अच्छे से रेडी हो चुकी है। अब इसे हम फटाफट से सर्व कर लेते हैं। अगर आपने इस तरीके से pav bhaji घर में बना ली तो मैं गारंटी देती हूँ आप बाहर का खाना भूल जाएंगे, इतना अच्छा स्वाद आता है। और घर के बड़े और बच्चे आपसे इसी तरीके से pav bhaji बनवा करके खाना पसंद करेंगे। इतना अच्छा स्वाद आता है कि आप बाहर का pav bhaji खाना ही भूल जाएंगे। देखिए दिखने में इतनी सुंदर लग रही है जैसे इसे आपने अभी-अभी बाहर से ऑर्डर किया है। इसे देख कर के कोई नहीं बता पाएगा कि आपने इसे घर पर बनाया, वो भी इतने आसान तरीके से। जिसे pav bhaji बनाना नहीं आता वो भी इसे झटपट से बना करके तैयार कर सकता है। इतनी सुंदर दिखने में है तो खाने में कितनी टेस्टी होगी, सोचिए। आपको ये कैसी लगी रेसिपी आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा।